लेट्स स्टार्ट विद् कोर्शन नमबर वान इसमें से पांच पॉइंट्स दियो हैं हमें और हमें पूछा है कि कौन सा पॉलिनॉमिल हो सकता है इन वन वेरियेबल वन वेरियेबल होना जरूरी है उसका और विच आनौट तो सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि पॉलिनॉमिल क्या होते हैं तो पॉलिनॉमिल वो एक्स्प्रेशन है जिनके पास वेरियेबल हो, कोफिशिंट हो, एडिशन हो, सब्ट्राक्शन हो, मल्टिप्लिकेशन हो और most important thing कि उनका जो exponent है वेरियेबल के उपर वो non-negative होना चाहिए, non-negative का मतलब कि positive number हो सकता है, लेकिन अगर आपको आता है x raise to par minus 2, तो यह आपका polynomial नहीं हो सकता, negative number नहीं होना चाहिए, fraction नहीं होना चाहिए, जैसे मालो आपको x raise to par 1 over 2 दे दिया, तो नहीं होना चाहिए, किसके उपर नहीं होना चाहिए, variable के उपर, किसी number क यह उपर है, तो वो आपका, हो सकता है, polynomial, लेकिन अगर variable के उपर half, यह negative number आ जाए, तो वो possible नहीं है, अब हम देखते हैं कि कौन से polynomials है, और one variable का मतलब है, कि expression में, जैसे आप यहाँ पे देखो, first वाले में, तो सिर्फ एक ही type का variable use हुआ हुआ है, वो है x यहाँ पे, तो variable दो वान हो गया इस case में, और यह हमारा polynomial भी हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखो, तो सारी पावर हमारी कैसी है, positive है, तो we can say that x is the only variable here, this is the only variable in the first part, and power of x, जो पावर है x की, वो कैसी है, our whole number, so therefore you can say, this is a polynomial, इसी दरा second पे आते हैं, second में भी आप देखो, तो y के उपर 2 लगा हुआ है, इसका मतलब positive exponent है, और positive exponent है, इसका मतलब हमारा क्या हो गया, कि यह एक polynomial है, under root किसके उपर नज़र आ रहा है आपको, number के उपर नज़र आ रहा है, इस वज़े से वो क्या होगा, फि तो इस वज़े से यह variable ही, मतलब यह हमारा polynomial ही रहेगा, तो आप क्या लिखोगे, y is the only variable, एक ही type of variable यूज़ हुआ हुआ है, तो one variable हो जाएगा यह, and you can write power of y is a whole number, तो इसका मतलब क्या हो गया, कि यह जो हमारा expression है, वो polynomial है, इसी तरह third part पे move करते है, third part में देखो, तो आपको समझ आ जाएगा कि यह polynomial नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ पे आप देखो, तो t की power क्या है, half है, और मैंने आपको initially यही बता दिया था, कि आपकी कभी भी power whole number के सिवाए नहीं हो सकती, जैसे कि fraction नहीं हो सकता, जैसे कि negative number नहीं हो सक तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, तो यह जो expression है, it is not a polynomial, why? because you can see that t, t has a half as an exponent, let's move to fourth part now, it is y plus 2 over y, तो अगर आप यहाँ पर देखो, second expression में, तो यह जो हमारा y है, यह उपर जाएगा, और इसकी जो exponent है, वो क्या हो जाएगी? minus 1, क्योंकि अभी इसके पस क्या exponent है? 1 है, उपर ले जाएंगे तो negative हो जाएगी, तो negative होगी, इसका मतलब आपको समझाई क्या होगा, कि polynomial नहीं ह हो सकती, तो negative term है, तो इसका मतलब, this is again not a polynomial, let's now move to next one, fifth part, fifth part है आपका x raise to power 10, plus y raise to power 3, plus t raise to power 50, तो यह one variable तो नहीं है, आप भी देख सकते हो कि इसके अंदर x है, y है, t है as a variable, तो कितने variable होगा इसके, three variable होगा, तो यह polynomial in one variable तो नहीं है, लेकिन, polynomial जरूर है, क्यों polynomial है, क्योंकि अगर आप देखो, तो यहाँ पे सारे ही, जो exponents है, हो कैसे है, positive है, यह whole number है, but this is not a polynomial in one variable, polynomial जरूर है, but one variable नहीं है, so yes, this is how you can differentiate between polynomials and the other terms, so yes, this is how you can do question number one, let's now move to question number two